पहली बात तो ये है कि ये विषय कांग्रेस पार्टी का है नहीं कि शंकराचार्य जी के मामले में हम दखल करें। वो एक धार्मिक गुरु हैं और उनसे ज़्यादा धर्म को कौन पहचानता है, हम उनसे ज़्यादा तो नहीं जानते। कि मुझे लगा कि मुसलमानों में थोड़ी प्रतिक्रिया होगी कि, कि मैंने ये कहा है कि सबको अयोध्या जाना चाहिए, तो कोई प्रतिक्रिया नहीं थी मुसलमानों में। खूब मेरा स्वागत किया, खूब अच्छी तरह मिले। और एक मुसलमान ने तो यहाँ तक कहा कि साहब आपके भगवान हैं, आपको मानना चाहिए, आप लोगों को जाना चाहिए, बहुत अच्छी बात है। और जो अगर राम के ना होंगे तो मुसलमानों के क्या होंगे।
शंकराचार्य सदानंद सरस्वती ने टाइम्स नाउ नवभारत से बातचीत में बहुत सारी चीज़ों को स्पष्ट किया कि किस तरह से शंकराचार्यों को लेकर के भ्रम फैलाया जा रहा है। हमारे साथ बातचीत करने के लिए कांग्रेस के वरिष्ठ नेता laxman singh जी हैं। सर, जिस तरह से सदानंद सरस्वती जी ने कहा कि एक भ्रम फैलाया जा रहा है राम मंदिर के मुद्दे पर, आपको क्या लगता है कि शंकराचार्यों ने साफ तौर पर कहा है, उन्होंने खुद का तो बोला ही, उन्होंने कहा कि सबने मिलकर ये जो भी बात की है वो की है कि राम मंदिर को लेकर विरोध किसी का नहीं, तो ये भ्रम क्यों फैला है?
ये भ्रम फैलना नहीं चाहिए, जिन्होंने फैलाया है वो गलत है। पहली बात तो ये है कि ये विषय कांग्रेस पार्टी का है नहीं कि शंकराचार्य जी के मामले में हम दखल करें। वो एक धार्मिक गुरु हैं और उनसे ज़्यादा धर्म को कौन पहचानता है, हम उनसे ज़्यादा तो नहीं जानते, पहली बात। तो हमको इसमें नहीं पड़ना चाहिए। दूसरी बात, हमें केवल और केवल अपना एजेंडा जो है चुनाव का, उस पर केंद्रित करके चर्चा करना चाहिए। हमारी पार्टी के अंदर जो कमियां हैं उनको दूर करने के लिए प्रयास करें। बूथ लेवल पे हमारी पार्टी कमज़ोर, इसीलिए हम हारते हैं। मैं शुरू से कह रहा हूं कि बूथ लेवल पे काम होना चाहिए और बूथ लेवल पे काम नहीं हो पा रहा है। उम्मीदवार जो लड़ते हैं उनको अकेला छोड़ दिया जाता है, संगठन बहुत कम उनके पीछे खड़ा रहता है, तो उम्मीदवार के ऊपर बहुत प्रेशर आ जाता है। वो उम्मीदवार भी है, वो चुनाव भी लड़ रहा है, संगठन भी वही चला रहा है, तो फिर इसलिए हम लोग पीछे रह जाते हैं।
सर, बार बार शंकराचार्यों का जिक्र किया कांग्रेस के नेताओं ने कि उन्होंने मना कर दिया, वो मुहूर्त को लेकर के तैयार नहीं है, शंकराचार्यों के विरोध की वजह से राम मंदिर का जो निर्माण हो रहा है या जो प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम हो रहा है वो सही वक्त पर या सही तरह से नहीं हो रहा है। तो जो बार बार शंकराचार्य को कोट किया जा रहा था, तो यहाँ कटघरे में खड़ी नहीं हो जाती कांग्रेस?
नहीं, शंकराचार्य जी को कोट करने की जरूरत ही नहीं है। शंकराचार्य जी धर्मगुरु हैं और धर्मगुरु को आपसे ज़्यादा धर्म के बारे में मालूम है, तो हम उनके प्रवक्ता क्यों बने और हम अपना बयान देकर एक उपहास का केंद्र क्यों बने।
कि शंकराचार्य जी क्या कह रहे हैं, शंकराचार्य जी जाने और राम मंदिर न्यास जाने, उनके आपस के बीच की बात है, हमें इसमें बिल्कुल दखल नहीं देना चाहिए। इसीलिए मैं कभी बहुत कम धार्मिक मामले में बोलता हूँ, पहली बार मैं बोला हूँ इस मुद्दे पर, क्योंकि मुझे ऐसा लगा कि बोलना चाहिए। फिर मैं अभी कल सिरोंज गया था, तो वहाँ मैंने मुसलमानों से बहुत चर्चा की। मुझे लगा कि मुसलमानों में थोड़ी प्रतिक्रिया होगी कि, कि मैंने ये कहा है कि सबको अयोध्या जाना चाहिए, तो कोई प्रतिक्रिया नहीं थी मुसलमानों में। खूब मेरा स्वागत किया, खूब अच्छी तरह मिले। और एक मुसलमान ने तो यहाँ तक कहा कि साहब आपके भगवान हैं, आपको मानना चाहिए, आप लोगों को जाना चाहिए, बहुत अच्छी बात है। और जो अगर राम के ना होंगे तो मुसलमानों के क्या होंगे? हम अगर अल्लाह को, वो कहता अगर वो अल्लाह के नहीं हुए तो फिर मुसलमान कैसा है? तो ये कहा उसने, बोला बिल्कुल जाना चाहिए, क्यों नहीं जा रहे हैं आप लोग, जाना चाहिए। ये मुसलमान कह रहा है कि राम मंदिर जाना चाहिए।
मतलब आप जो बता रहे हैं उसके मुताबिक मुसलमान जो है वो इस बात के खिलाफ नहीं है, बल्कि इसके फेवर में है कि राम मंदिर के कार्यक्रम में कांग्रेस को जाना चाहिए।
वो खुद कहते हैं, मुझसे कहा है कि बिल्कुल जब राम आपके भगवान हैं तो जाइए आप, क्यों नहीं जाते हैं? और हमें तो रोजगार चाहिए, आप धर्म की बात क्यों करते हैं आप लोग? आप हमें रोजगार दीजिए, हमारा ये महंगाई कम करिए, तो ये बातें वो करते हैं। और मैं भी उनसे सहमत हूँ कि जो इश्यूज़ हैं उन्हें हमें उन पे फोकस करना चाहिए, हमें इसमें नहीं पड़ना चाहिए धार्मिक मुद्दे पर।
ठीक है, उदित राज हैं, वो ये कह रहे हैं कि ईडी का दबाव है शंकराचार्य जी पे, इस तरह उन्होंने अपना स्टेटमेंट बदल दिया है। इसका भी, ये भी हर तरफ क्रिटिसाइज हो रहा है, आप क्या मानते हैं इस बयान पर?
उदित राज जी एक आध चुनाव लड़के जीत के लोकसभा में जाएं, फिर पता चलेगा। चुनाव लड़ें जीतें, मेरे ख्याल से वो चुनाव अभी तक लड़े नहीं हैं, तो पहले ज़रा चुनाव का स्वाद चखें तो तब उनको पता चलेगा। इसलिए शंकराचार्य जी के बारे में कोई भी कथन करना किसी के लिए भी गलत है। उनका कद, उनका स्तर हमसे बहुत ऊंचा है और हमें इस तरह की बात कभी भी नहीं करना चाहिए।
ईडी शंकराचार्य पर दबाव डाल सकती है?
मुझे इसमें कहीं भी आ, कोई ऐसा तथ्य नहीं दिखता है। उदित राज जी से मैं कहूँगा कि वो हिंदू धर्म की, हिंदुओं की भावना का सम्मान करें। इस बयान से थोड़ा बहुत उनको पब्लिसिटी मिल जाती है, पर इसमें दूरगामी परिणाम पार्टी के लिए और पार्टी के लोगों के लिए अच्छे नहीं होते हैं।
एक आखिरी सवाल, अखिलेश यादव हूँ, मायावती हूँ या दूसरी पार्टियां हों, सबने राम मंदिर के इस प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम का स्वागत किया है, लेकिन कांग्रेस ने नहीं किया। अलग-अलग बयान आ रहे हैं, प्लस प्रेस नोट जारी करके बाकायदा उन्होंने इसको अस्वीकार कर दिया। तो आपको लगता है कि इंडिया गठबंधन या जो राजनीतिक दल बाकियों से जो कोऑर्डिनेशन है वो भी सही नहीं हो रहा है?
ये इन लोगों ने ये मुद्दा इसलिए चलाया है और निमंत्रण इसलिए भेजे हैं कि अलायंस में फूट पड़े और आप उनको मौका दे रहे हैं। अगर एक अलायंस की सारी पार्टियाँ एक चीज़ कह दें कि भाई ये धर्म से जुड़ा मामला है, जिसको जाना जाए नहीं जाना मत जाए, बात खत्म हो जाती वहीं। ये जो इनका भाजपा ने जो ये पासा फेंका है, ये इसका असर नहीं होता।
ये इंडिया के लिए कि कांग्रेस के लिए है, और कांग्रेस फंस गई उसमें?
नहीं, फंस गई तो अब निकलो, फंस तो गए हैं, अब निकलो, निकलो तो सही, कम से कम चुनाव में पूरा चुनाव इस पे ना हो जाए। तो इसलिए चुनाव पर जो फोकस, जो मुद्दे हैं उन पे फोकस करो। बेरोजगारी, महँगाई और भी बहुत सारे मुद्दे हैं, उस पर उसी की बात करो और कुछ बात मत करो।
निकलने का यही तरीका है।
<laughs> फिर मेरा ये कहना है।
चलिए, बहुत शुक्रिया। तो laxman singh जी हैं, पूर्व विधायक हैं, कांग्रेस के वरिष्ठ नेता हैं और सीधे तौर पर कांग्रेस का जो स्टैंड है उसको लेकर के अपनी राय रख रहे थे।
धन्यवाद।
साथ ही साथ सदानंद सरस्वती जी ने जो बात कही है उसको लेकर उनका कहना है कि वो धर्म के ज्ञाता हैं, विद्वान व्यक्ति हैं, तो जाहिर है कि उनके विषय में राजनीतिक रूप से किसी को नहीं पढ़ना चाहिए, राजनीतिक दल को खास तौर पर इस सब्जेक्ट पे नहीं बोलना चाहिए। कैमरामैन अभिषेक के साथ मकरंद काले, Times Now Navbharat, भोपाल।
पहली बात तो ये है कि ये विषय कांग्रेस पार्टी का है ही नहीं कि शंकराचार्य जी के मामले में हम दखल करें। वो एक धार्मिक गुरु हैं और उनसे ज़्यादा धर्म को कौन पहचानता है, हम उनसे ज़्यादा तो नहीं जानते। कि मुझे लगा कि मुसलमानों में थोड़ी प्रतिक्रिया होगी कि, कि मैंने ये कहा है कि सबको अयोध्या जाना चाहिए, तो कोई प्रतिक्रिया नहीं थी मुसलमानों में। खूब मेरा स्वागत किया, खूब अच्छी तरह मिले। और एक मुसलमान ने तो यहाँ तक कहा कि साहब आपके भगवान हैं, आपको मानना चाहिए, आप लोगों को जाना चाहिए, बहुत अच्छी बात है। और जो अगर राम के ना होंगे तो मुसलमानों के क्या होंगे।